खोटा के रामगश बंडी में एक शराबी ने पुलिस जवान के साथ मारपीट की है जानकारी के अनुसर मामला शहर के शहिद पनलाल यादव चौराय का है जहाँ पर एक यूवक ने शराब के नशे में वैपारी से बत्तमीजी की जुसके बाद दैपारी ने पुलिस को मामली की शिकायदी सुचना पर पुलिस मौके पर पहुची और यूवक से समझाईश की है तो आरूपी यूवक पुलिस जवान से भी भिड़ गया है तो वही कड़ी मौशकत के बाद पुलिस ने शराबी यूवक को काबू में किया है फिलाल पुलिस मामली की जाद परताल कर रही है आपको बतादे कि शराब की नशे में पुलिस के साथ बत्तमीजी करने का ये संसनी खेज मामला सामने आया फिलाल समझाईश पर यूवक ने पुलिस से मारपिट की और बहापर पुलिस समझाईश करने के लिए पहुच थी लेकिन उसके बावजुद यूवक काबू में नहीं आया है कड़ी मौशकत के बाद पुलिस ने यूवक को काबू में लिया है शराब की नशे में यूवक ने पुलिस वालों से भी बत्तमीजी की है और ऐसे में ये पूरा मामला कोटा का वतायजवार है लगतार अब इस पुरे मामले को लेकर पुलिस आगे की जाहत प्रताल में जूटी हुई है पुलिस ने याँ पर यूवक को हिरासत में ले लिया है तो ऐसे में वैपारी ने जब इसकी सूचना पुलिस को दी तो पुलिस भी मौके पर पहुँची जिसके बाद यूवक ने पुलिस वालों से भी बत्तमीजी की है तो ऐसे में शुराब के नुशे में धूट यूवक बत्तमीजी करता हुआ नजर आया और आपको बता दे की फिलाल पुलिस ने सबसे पहले तो समझाईश की कोशिश की लेकिन यूवक समझाईश पर भी नहीं माना और पुलिस वालों से बत्तमीजी करने लगा मार्पीट पर आ गया तस्थीरे भी आप साल देख सकते हैं कि पुलिस कर्मी से किस तरीके से यूवक मार्पीट करता हुआ नजर आ रहा है और फिलाल पुलिस ने यूवक को हिरासत में ले लिया है और यूवक से लगतार पूश्ताश जारी है तो कोटा का ये पूरा मामला है पुलिस समझाइश करने के लिए मौके पर पहुची थी लेकिन मामला शांत नहीं हुआ और पुलिस ने यूवक को हिरासत में ले लिया है यूवक नशे में धूत पुलिस वालों से भी पत्तमीजी करने पर उतारू हो गया आपको बता दे कि यहाँ पर यूवक ने पुलिस वालों से मार पीड भी की है तस्वीरे आपके सामने हैं